ये लीजिए फ्रेंड्स, motichur के लड्डू। आप देखिएगा, हलवाई से भी बढ़िया motichur के लड्डू हम घर पे बना सकते हैं, बिना boondi, बिना झारे, बिना ज़्यादा मेहनत के। जी हाँ, hello friends, welcome back to Myshaz kitchen. आज मैं आपके लिए motichur के लड्डू घर पे बनाने का तरीका लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। बिल्कुल हलवाई से लाकर खाना आप भूल जाएंगे, इतने मज़ेदार मस्त ये motichur के लड्डू घर पे बनते हैं, बिना boondi, बिना झारे, बिना किसी मेहनत के। तो वीडियो को एंड तक देखिए और आज का वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करना मत भूलें। तो चलिए आज की मीठी मीठी रेसिपी शुरू करते हैं। तो motichur के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें motichur का बेस बनाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी इतना बेसन यानी चना दाल आटा लिया है और उसमें आधा कटोरी इतना पानी डाल करके सिंपल सा घोल हम इसका तैयार कर लेंगे। इसमें एक्स्ट्रा का कुछ भी ऐड मत कीजिए। जिस तरह का भजियों का वगैरह बैटर होता है ना, सेम उसी तरह का बैटर हमें तैयार करना है फ्रेंड्स। बैटर को ज़्यादा पतला मत रखिएगा। ये देखिए, ये हमारा बैटर अभी रेडी हो चुका है। आप देखिए पास से किस तरह की कंसिस्टेंसी है। इसके बाद ना हमें यहाँ पर लेना है एक कैरी बैग। तो ये जो कैरी बैग है ना, ये दूध की कैरी बैग है, तो मैंने इसी का यहाँ पर इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। ये देखिए, मेरे पास अभी स्पेशल जो हम लोग पपड़ियाँ वगैरह बनाते हैं ना, उस तरह का कोई भी बर्तन नहीं है, तो मैं इसी तरीके से कैरी बैग का यूज़ करते हुए आज ये motichur का बेस बनाऊंगी। तो देखिए, सभी बैटर कैरी बैग में डालने के बाद ना उसे एक कोने में हम अच्छे से सेट कर लेते हैं। आप चाहे तो ऊपर के साइड से इसके रबर भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। और जो कोने का हिस्सा होता है ना, वो कैंची से थोड़ा सा हम कट कर लेंगे। ये देखिए, ज़्यादा मोटा मत कट कीजिए, इस, इस तरह का कट करना है हमें। और ये देखिए, पीछे से प्रेस करते ही देखिए ये बैटर कैसा निकलता है, ये देखिए। तो बस अभी हमें यहाँ पर पपड़ियों को fry करना है। इसके लिए मैंने यहाँ पर तेल पहले ही गर्म कर लिया था फ्रेंड्स। तेल को ज़्यादा धुआंधार मत गर्म कीजिए। मैंने थोड़ा सा boondi का पोर्शन इसमें डालकर देखा तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका था। ये देखिए, बबल्स भी अच्छे से आ रहे हैं। ये ना पपड़ियों को ना हमें ज़्यादा क्या बोलते हैं उसको, ज़्यादा fry नहीं करना है, यानी कड़क fry नहीं करना है, इसीलिए ऑयल को ज़्यादा गर्म मत करें। और बस इस कैरी बैग को इस तरह से प्रेस करते हुए सभी बैटर हम इस ऑयल में इस तरीके से डाल देंगे। बिल्कुल फ़िक्र मत करें फ्रेंड्स, ये पपड़ियाँ आपस में चिपकती भी है ना fry fry करते वक्त, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वैसे भी हमें इसे पीसना ही है। तो जैसे तैसे बैटर सभी मैंने एक ही पैन में एडजस्ट करके डाल दिया है, ये देखिए। और बस गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई के बीच का रखकर इसे हम दो दो मिनट के लिए अलट पलट करके fry कर लेंगे।
यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये इतना बढ़िया तरीका है ना motichur के लड्डू बनाने का। आप बस एक बार इस तरीके से इस दिवाली सीज़न में motichur के लड्डू बना करके देखिए, सभी से बस आप तारीफ़ें ही पाने वाले हैं। और ये देखिए मैं इसे ना अभी इस तरह से फ्लिप कर लेती हूँ। इसे फ्लिप करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, बट हमें इसे जैसे तैसे फ्लिप करना है। ये देखिए, और याद रखिए फ्रेंड्स, इन पपड़ियों को जो है ना हमें ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर आने तक वगैरह fry नहीं करना है, नहीं तो ये जो motichur का बेस है ना वो कड़क fry हो जाएगा, तो ये chashni को अच्छे से अब्जॉर्ब नहीं करेगा। इसीलिए जिस तरीके से हम भजे वगैरह fry करते हैं ना, सेम उसी तरह के कलर का हमें ये fry करना है। दो दो मिनट तक fry करने के बाद ये हो जाएगा। और तकरीबन पाँच मिनट तक इसे fry करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पपड़ियाँ अच्छे से fry हो चुकी हैं। तो मैं अभी इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। और ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सभी पपड़ियाँ प्लेट में निकाल ली है। और ये देखिए ये कितने अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट ही अच्छे से fry हो चुकी है फ्रेंड्स। ये देखिए मैं इसे मैश करके दिखाती हूँ। ये देखिए आपको आइडिया आ जाएगा कि इस तरह से हमें इसे fry करना है। इस पपड़ियों को ना हल्का सा ठंडा होने देते हैं और जब ये हल्की सी ठंडी हो जाएंगी तो हम इसे इस तरह से हाथ से ही तोड़ लेंगे, क्योंकि हम इसे पीसने वाले हैं ना मिक्सी के जार में डाल करके, तो पीसने में आसानी हो जाएगी। तो सभी पपड़ियों को तोड़ने के बाद अभी आ, मैं ना इसे एक मिक्सी के जार में डाल देती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, और अगर आपका मिक्सी का जार छोटा है तो दो सेक्शन में इसे पीस लीजिएगा, लेकिन हमें इसका एकदम दरदरा मिक्सचर चाहिए। ये देखिए इस तरह का आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये ऐसा लगता है कि हमने boondi ही मिक्सी में बना करके निकाली है। देखिए कितना बढ़िया सा यहाँ पर ये मिक्सचर बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। तो बस अभी बारी है chashni बनाने की। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन गैस पे रख दिया है और एक कटोरी यहाँ पर besan हमने लिया था, तो एक कटोरी इतनी ही चीनी मैंने पैन में डाल दी है। आधी कटोरी इतना उसमें पानी डालेंगे। गैस का फ्लेम अभी ऑफ है फ्रेंड्स, मैंने अभी गैस चालू नहीं किया। और ये चीज़ें डालने के बाद अभी गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और हाई फ्लेम पर चीनी मेल्ट होने तक हमें इसे पकाना है। याद रखिए इस chashni में बिल्कुल तार वार वगैरह नहीं होती, सिंपल सी chashni होती है। मैं आगे आपको दिखाऊंगी। और देखिए यहाँ पर चीनी ना अच्छे से मेल्ट हो रही है, गैस का फ्लेम हाई ही है। और हमें अभी इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी है, जैसे कि फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर दो इलायची के बीज को क्रश करके डाल देती हूँ। आपको पसंद है तो डालिएगा, वरना स्किप कर सकते हैं। और बाज़ार के जैसा बढ़िया सा कलर motichur के लड्डू को आ जाए, इसलिए मैंने यहाँ पर दो चुटकी इतना ऑरेंज food colour डाला है। ये देखिए, आप चाहे तो यहाँ पर दो चुटकी इतना हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं।
और देखिए बूंदी में हलवाई जो एक चीज़ यूज़ करते हैं ना मोस्टली, वो है जायफल। जायफल इसमें थोड़ा सा कद्दूकस करके ज़रूर डालें फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट बूंदी के लड्डू में आता है। आपके पास अवेलेबल नहीं है तो स्किप कर दे। और बस इन सारी चीज़ों का अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेते हैं। और ये chashni अच्छे से रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स। चीनी यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। इस chashni में बिल्कुल तार वार वगैरह नहीं होता, सिंपल सी प्लेन chashni इसकी बनाई जाती है। मैं आपको पास से इस चेक करके एक बार दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए ऑयल की तरह ये एकदम चिपचिपी ज़रूर है, लेकिन इसमें बिल्कुल तार नहीं है फ्रेंड्स। ये देखिए, याद रखिए अगर आप chashni को तार आने तक अगर पकाएंगे ना तो हमारे लड्डू कड़क हो जाएंगे, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम ना अभी लो कर देते हैं और इसमें हम ऐड करेंगे ये motichur का बेस, यानी motichur की जो भी बूंदी हमने मिक्सचर में बना करके ली है ना वो इसमें डाल देंगे। अब बस गैस का फ्लेम लो ही रखिएगा और इसे दो मिनट तक अच्छे से हम यहाँ पर मिक्स कर लेते हैं, ताकि जो भी ये chashni है वो बूंदी के अंदर तक चली जाए और एकदम बढ़िया से motichur के लड्डू हमारे बन जाए। फ्रेंड्स इसी दौरान प्लीज़ एक बार चेक कीजिए कि क्या आपने myshaz kitchen YouTube channel को subscribe किया है। नहीं किया होगा तो चैनल को subscribe कीजिए और जो बाजू में बेल आइकॉन होता है ना उसे भी प्रेस कीजिए, ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलते रहे, सबसे पहले आप मेरा वीडियो देख सकें। तो प्लीज़ फ्रेंड्स इस प्रोसेस को आप एक बार ज़रूर चेक कीजिए। तो देखिए बातों ही बातों में यहाँ पर ये मिक्सचर अच्छे से थिक हो चुका है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम लीड से कवर करके ना पंद्रह मिनट तक साइड में छोड़ देते हैं। ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद मैं अभी इसे खोल देती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए बूंदी ने ना chashni को पूरी तरीके से पी लिया है, आप देख सकते हैं एकदम दानेदार यहाँ पर motichur के लड्डू का बेस बनकर तैयार है फ्रेंड्स। देखिए कोई बोल सकता है भला इसे देख कर कि ये बूंदी हमने इस तरीके से मिक्सचर में वगैरह पीस करके बनाई है। तो बस अभी क्या थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथ में ले करके बढ़िया सा इसे हम लड्डू का शेप दे देंगे। लेकिन याद रखिए ये मिक्सचर ना हल्का सा गर्म होना चाहिए, तभी हम इसके लड्डू बनाएंगे तो अच्छे से लड्डू ये बन जाते हैं, अच्छे से इसमें बाइंडिंग आ जाती है। और अगर आपका मिक्सचर बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है तो आप इसे थोड़ा सा गर्म कर ले और इसके बाद ही इसके लड्डू बना ले। ये देखिए फ्रेंड्स एकदम मुंह में पानी लाने वाला, मुंह में घुल जाने वाला motichur का लड्डू बनकर तैयार है। ये देखिए इस स्टेज पर ना कोई कोई इसमें मगज़ के बीज वगैरह, ड्राई फ्रूट्स वगैरह ऐड करते हैं। आप करना चाहते हैं तो इस स्टेज पर इसमें डाल दीजिएगा, लेकिन मेरे बच्चे ड्राई फ्रूट निकाल करके खाते हैं लड्डू, इसीलिए मैंने इसमें ड्राई फ्रूट ऐड नहीं किए फ्रेंड्स। और बस सभी लड्डू हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। देखा ना फ्रेंड्स, कितना आसान तरीका है motichur के लड्डू बनाने का। हलवाई से भी बढ़िया लड्डू यहाँ पर बन करके तैयार है फ्रेंड्स, यकीन मानिए एक बार आप इसे घर पर ट्राई कीजिए और आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट में भी बताइएगा। देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन लड्डू मैंने ऐसे बना करके प्लेट में रखी ही थे कि बच्चों ने तो उसे खा भी लिए। इतना मस्त ये लड्डू बनते हैं ना। और गार्निशिंग के लिए मैंने इस तरह से ऊपर से इसके बादाम लगा लिए हैं। आप चाहे तो इसे किसी भी तरीके से गार्निश कर सकते हैं या ऐसे भी प्लेन इसे खा सकते हैं। ये देखिए, तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने सभी लड्डू बना करके तैयार कर लिए। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया लड्डू यहाँ पर बनकर तैयार है। और बस आप इसे दो से तीन घंटे तक रेस्ट अगर देंगे ना तो ये लड्डू और अच्छे से सेट हो जाएंगे। मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ फ्रेंड्स। अभी ये लड्डू बना करके मुझे तीन घंटे हो चुके हैं। ये देखिए, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, एकदम सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले motichur के लड्डू हलवाई से भी बढ़िया बनकर तैयार है फ्रेंड्स। आप इस रेसिपी को मेरे तरीके से एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। धन्यवाद।